दोस्तों, कपूर का इस्तेमाल आपने पूजा पाठ में तो अक्सर देखा ही होगा, पर कपूर बहुत औषधीय गुण लिए हुए भी है। आइए हम जानते हैं कि कपूर से क्या-क्या फ़ायदे हम ले सकते हैं। जी हाँ, बेड पर खटमल हो गए हों तो मैट्रेस को पहले धूप दिखाएं, उसके बाद मैट्रेस और बेडशीट के नीचे कुछ कपूर के टुकड़े डाल दें। इसकी स्मेल से खटमल नहीं आते। इतना ही नहीं, घर में अगर चींटियों से परेशान है तो पानी में कपूर डिज़ोल्व करके घर के सभी कोनों पर स्प्रे कर दीजिए। इसकी स्मेल से चींटियां चली जाती हैं। यह तरीका पूरी तरह सेफ है। डैंड्रफ से परेशान हैं तो गुनगुने नारियल तेल में कपूर मिलाकर मसाज करें। एक घंटे बाद बालों को शैम्पू कर लें। डैंड्रफ दूर होने के साथ-साथ बाल मजबूत भी हो जाएंगे। चेहरे का ग्लो बढ़ाना है तो रात में सोते समय कच्चे दूध में थोड़ा सा कपूर मिलाकर कॉटन बॉल की हेल्प से चेहरे पर लगाएं और पाँच मिनट बाद सादे पानी से चेहरे को धो लें। आपके चेहरे की शाइनिंग बढ़ जाएगी। इसके अलावा आप अपने घर के मैट्रेस के कोनों में मैट्रेस के नीचे कुछ टुकड़े कपूर के रख दें, जिससे उनके फर में होने वाले कीड़े मकोड़े या कीटाणु कभी भी पैदा नहीं होंगे। ये पूरी तरह सुरक्षित उपाय है।